राष्ट्रिये शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्रावध्यूकि की संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है नबोदय विद्यालेओं के कक्षा आठ के विद्यार्थियों के लिए हिंदी द्वितिये पाथ्य पुस्तक हमारी हिंडी भाग तीन में सम्मिलित पाठों का आधर शुवाचन। प्रस्तुत है पाठ सौर उर्जा। प्राचीन भारत में हमारे रिशिमुनी सूरे को देवता मानकर उसकी पूजा किया करते थे। वे यह कलपना करते थे कि सूर्य एक ऐसे रथ पर यात्रा कर रहा है जिसमें केवल एक ही पहिया है। सूर्य के रथ में साथ घोडे जुते हुए हैं। यदि हम इन कलपनाओं के अर्थ को समझने की कोशिश करें। तो हमें पता चलेगा कि केवल एक पहिया बिना किसी सहारे के अपने आप खड़ा ही नहीं रह सकता। उसे सदा घूमते या चलते ही रहना होगा। कहते हैं कि सूरज के साथ घोडे हैं जो सूर्य की किरणे हैं। इनके साथ रंग हैं। लाल, पीला, हरा, नारंगी, आसमानी, बैंगनी और नीला। रिशियों ने जब वैज्यानिक द्रिष्टी से सूर्य को देखा, तो उसे इस स्रिष्टी की आत्मा कहा। हमारी स्रिष्टी में जो कुछ भी है, वह सूर्य के कारण ही है। उसकी किर्णे हमें प्रकाश देती हैं। उसकी गर्मी से समुद्र का पानी भाप बनकर आसमान में बादल के रूप में छा जाता है। सूर्य के प्रकाश से प्रिथवी पर पेड़ पोधे उगते और बढ़ते हैं। वे फूलते और फलते हैं। हम अपनी भाशा में कहते हैं कि सूर्योदय हो गया या सूर्यास्त हो गया। लेकिन सच्चाई यहा है कि सूर्य ना तो कभी उदय होता है और ना कभी अस्त। वह तो एक ही स्थान पर टिका रहता है। हमारी प्रिथवी उसके चारों ओर घूमती रहती है। जिसके कारण दिन और रात बनते हैं। रितुएं भी प्रिथवी की स्थितियों में परिवर्तन होने के कारण बदलती रहती है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि सूर्य उर्जा का विपुल भंडार है। उर्जा क्या होती है? क्या वह तेज है? गर्मी या उश्मा है? अथ्वा शक्ति है? वैज्ञानिकों ने उर्जा को काम करने की शक्ति माना है। सूर्य की प्रार्थना करने वाले सदा यही तो मांगते हैं। हे सूर्य देवता हमें धन धन निदू। हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। कार्य संचालन करने की इस शक्ति को ही आज हम उर्जा कहते हैं। सूर्य की उर्जा चिरकाल तक बनी रहने वाली उर्जा है। प्रित्वी में भी उर्जा के अनेक भंडार है। पहले मनुष्य लकडी और पशुओं के गोबर के कंडों आधि से प्राप्त होने वाली उर्जा को काम में लाता था। आज वह प्रित्वी के तल में छिपे कोयला, तेल और गैस का भी प्रयोग कर रहा है। परन्तु आधुनिक सभिता और वैज्ञानिक तथा और द्योगिक प्रगती की धुन में, मनुष्य ने इस प्राकृतिक उर्जा को बहुत अधिक खर्च कर डाला है। हो सकता है कि भविष्य में उर्जा के ये सब स्रोत भी समाप्त हो जाए। इसलिए आज संसार भर के वैज्ञानिक अन्यान्य स्रोतों से उर्जा प्राप्त करने की दिशा में काम कर रहे हैं। जंगलों के अंधा धुन्द कटने से मौसम और हमारे पर्यावरण पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ रहा है। समुद्र तटों तथा नदियों का पानी शहरों की फैक्टरियों के मलवे और गंदगी से प्रदूशत हो गया है। गैस के बदबूदार धुए से हमारा वातावरण इतना अधिक प्रदूशत हो गया है कि मनुष्य और जीवजन्तु धीरे धीरे मृत्यू की ओर खिसकते जाने के लिए मजबूर हो गये हैं। आधुनिक वैज्यानिक और अध्योगिक प्रगती से मानवता के सामने जो खत्रे उत्पन्न हो गये हैं। आज हम उनके प्रति चिंतित हो रहे हैं। आज विश्व के अनेक देश उर्जा के ऐसे स्रोतों का उपयोग करने लगे हैं। जो अक्षय हैं। इनमें सौर उर्जा सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। सौर उर्जा का स्रोत गैस, तेल और कोयले की तरह समाप्त नहीं होगा। सौर अब नई नई आशाओं का प्रतीक बन गया है। आज हम अपनी प्रगती के लिए सौर की किरणों से उर्जा प्राप्त कर रहे हैं। इस उर्जा को सौर उर्जा कहते हैं। सूर्य में कितनी उर्जा है, इसका हम अनुमान नहीं लगा सकते। अगर हम प्रित्वी पर उपलब्थ उर्जा के परंपरागत साधनों जैसे कोयला, गैस, तेल और लकडी आदी को एक साथ जला दें। तो इनसे प्राप्त होने वाली उर्जा प्रित्वी पर तीन दिन तक पढ़ने वाली धूप की उर्जा के बराबर भी नहीं होगी। यदि हम धूप को विद्युत में बदल दें, तो हमारी छत पर आने वाली सौर उर्जा से पूरा घर, शीत रित्व में गरम और ग्रीश्म रित्व में थंडा रखा जा सकता है। इससे घर में रेडियो, प्रेस, इस्त्री, हीटर और अन्य विद्युत उपकरण भी चलाए जा सकते हैं। विश्व के अनेक देशों में वैज्ञानिकों ने सौर उर्जा से बिजली प्राप्त करने के अनेक सफल प्रयोग किये हैं। अब उन्हें इस उर्जा से रेडियो, टलेविजन, टलेफोन और मोटर गाड़ियां तक चलाने में सफलता मिल चुकी है। भारत में भी सौर उर्जा का अनेक कामों में उपयोग होने लगा है। भारत गावों का देश है। हम गाव गाव में बिजली पहुचाना चाहते हैं। आजकल सडकों के किनारे लगे प्रकाश खंभों के बल्बों को सौर उर्जा से जलाया जा रहा है। सामुदाइक केंद्रों में टीवी पर दूरदर्शन के कारेक्रम दिखाये जा रहे हैं। सौर चूलों का निर्माण भी किया गया है। जिससे परमपरागत चूलों से उठने वाले धूएं से बचा जा सकता है। अब किसानों को सिचाई पंपों को चलाने के लिए भी सौर उर्जा से विद्युत शक्ति प्राप्त हो रही है। इससे मिट्टी के तेल और कोईले की खपत में भी बचत हो रही है। हमारे देश में कभी कभी सूखा पड़ जाता है। पानी की बहुत कमी हो जाती है। मदुरे के कुछ इंजीनियरों ने एक सौर भट्टी बनाई है। इस भट्टी की मदद से समुद्र के खारे पानी को पीने के मीठे पानी के रूप में बदला जा सकता है। यदि हम बड़े पैमाने पर इस प्रकार का मीठा जल उपलब्ध करा सकें। तो खारे पानी को पीने और कपड़े धोने के लायक बना कर लोगों तक पहुचाया जा सकता है। समुद्र के पानी को पाईपों द्वारा दूर दूर तक ले जा कर सिचाई के और दूसरे कामों के उपयोग में भी लाया जा सकेगा। सौर उर्जा धर्ती पर तो उपयोगी सिद्ध हो ही रही है। अंतरिक्ष में भी मनुष्य इसका नए नए आविशकारों में उपयोग कर रहा है। अंतरिक्ष में भेजे गए उपग्रह सौर उर्जा से शक्ती प्राप्त करके अपना काम कर रहे हैं। इन उपग्रहों से हमें धर्ती के भीतर और समुत्र तल की गहराईयों में छिपी प्राकृतिक संपदा के बारे में नई नई जानकारियां प्राप्त हो रही हैं। इतना ही नहीं उपग्रह की सहायता से हम आने वाले मौसम की जानकारी भी पहले से ही प्राप्त कर लेते हैं। सौर उर्जा प्राप्त करने के लिए उसे विद्युत में बदलना जरूरी होता है। जिसका सबसे सरलसाधन सौर बैटरी होती है। ये बैटरियां सिलिकन की बनी होती है। सिलिकन रेत से बनाया जाता है। सिलिकन से बनी बैटरियां सस्ती तो बहुत होती हैं। लेकिन सिलिकन को बैटरी के लायक बनाने में खर्च बहुत आता है। जब सौर बैटरी को प्रकाश में रख दिया जाता है, तो इसमें लगी दो पट्टियों में बिजली उत्पन्न हो जाती है। जब इलेक्ट्रॉन एक पट्टी से दूसरी पट्टी में प्रवाहित होते हैं, तो बिजली पैदा हो जाती है। इस बिजली का उपयोग हम न केवल रेडियो चलाने और हीटर जलाने आदी के कामों में कर सकते हैं, बलकि इसकी सहायता से मोटर गाडियां भी चलाई जा सकती हैं। भविश्य में सौर उर्जा क्या-क्या चमतकार दिखाएगी और हमारे जीवन में कौन-कौन से परिवर्तन लाएगी, इसके बारे में अभी से बता पाना कठिन है। हमारे रिशिमुनी देवता मानकर जिसकी पूजा अर्चना किया करते थे। उसी सौरे की विपल उर्जा से मनुष्य का आधुनिक युग में उपकार हो रहा है। सौर उर्जा अभी आप सुन रहे थे। हमारी हिंदी भाग तीन के ध्वनी पाठों की शंकला में यह पाठ। विशीष सहयोक डॉक्टर सुरेश पांडे परियोजन समन्वय एवं निर्देशन प्रभुदयाल खट्टर स्वर सुचित्रा गुप्ता ध्वन्यंकन सतीश लाडे एवं दीपक पांडे ध्वनी संपादन धावुद्याल चत्रुबेदी तथा निर्मान एवं प्रसुती वंदना अरिमर्दन